नमस्कार दोस्तों, कंट्रोल सिस्टम लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे Bode Plot से हम Transfer Function निकालना चाहते हैं। इस टाइप का मैंने पहला प्रॉब्लम लिया है। तो ये ऑलरेडी आपका Bode Plot, अ, ड्रॉ किया हुआ है। ये जो एक्सिस है आपका फ्रीक्वेंसी एक्सिस है जो लॉगरिथमिक स्केल पे प्लॉट होता है, और ये एक्सिस दोस्तों आपका लीनियर एक्सिस होता है जहाँ पे आप मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करते हो। तो यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है वो पॉइंट वन रेडियन पर सेकेंड है। यहाँ दोस्तों टू, यहाँ फाइव, ये ट्वेंटी फाइव, इस टाइप से फ्रीक्वेंसीज गिवन है। अब यहाँ देखते हैं कि जो इनिशियल आपका मैग्नीट्यूड है वो फिफ्टी फोर डीबी से स्टार्ट होता है, और सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा इनिशियल जो स्लोप है वो minus forty D B per decade है। इसके बाद इस पॉइंट पे हमारा स्लोप माइनस फोर्टी से माइनस सिक्सटी चेंज हो जाता है, यानी स्लोप इस पॉइंट पे अब्रप्टली चेंज है। तो डेफिनेटली इस प्ला-, इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग जो फ्रीक्वेंसी है वो आपकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है। फिर दोस्तों ये minus sixty D B per decade होता हुआ इस पॉइंट तक पहुंचता है। इस पॉइंट पे minus sixty D B per decade से minus forty D B per decade change हो जाता है, यानी इस पॉइंट पे भी आपका स्लोप अब्रप्टली चेंज हो चुका है, यानी इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी भी आपकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है। फिर दोस्तों इसके बाद हम यहाँ आते हैं, इस पॉइंट पे हम देखते हैं कि minus forty D B per decade से अब आपका slope minus sixty D B per decade change हो चुका है, यानी यहाँ पे भी आपका सडन चेंज है। तो ये जो पॉइंट है इसके कॉरस्पॉन्डिंग भी आपकी फ्रीक्वेंसी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है। तो अब इसको, अ, स्टार्ट कैसे करें ट्रांसफ़र फंक्शंस के लिए? तो ट्रांसफ़र फंक्शंस के लिए मैंने आपको बताया था, इससे जस्ट प्रीवियस वीडियो में आपको समझाया था कि कोई भी ट्रांसफ़र फंक्शन है उसको आप दो अलग-अलग हिस्सों में डिवाइड कर लें। कुछ वीडियोस पहले मैंने कुछ रिकॉर्ड किया था, ये कंटेंट आप देख लीजिए कि कोई भी ट्रांसफ़र फंक्शन है वो आपका इस दो टाइप से क्लासीफाई किया जाता है। पहला है K upon S raise to power N. इस ट्रांसफ़र फंक्शन से हमें ये प-, पता लगता है कि हमारा Bode Plot कहाँ से स्टार्ट होगा, किस मैग्नीट्यूड से स्टार्ट होगा और उसका इनिशियल स्लोप क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ से हमने कंक्लूजन निकाला था कि अगर initial slope minus twenty D B है तो इसका मतलब टाइप वन सिस्टम है, अगर initial slope minus forty D B per decade है तो उसका टाइप टू सिस्टम है। तो दोस्तों यहाँ पे इनिशियल स्लोप आपका minus forty D B per decade है, यानी एक चीज़ क्लियर हो चुकी है कि ये हमारा टाइप टू सिस्टम है। ओके, अब दोस्तों इसी ट्रांसफ़र फंक्शन से जब कंपेयर करते हैं तो Bode Plot एग्जैक्टली किस मैग्नीट्यूड से स्टार्ट होता है ये भी पता लग जाता है। तो मैग्नीट्यूड्स का जो इक्वेशंस था हमने इस तरीके से डिराइव किया था। ये इक्वेशंस है minus twenty into N log omega plus twenty log K. Magnitude आपका क्या गिवन है, 54। तो ये देख लीजिए दोस्तों 54 that is equal to minus twenty into N log omega plus twenty log K. ये ऑलरेडी उस वीडियो में हमने डिराइव किया हुआ है। तो इस केस में दोस्तों टाइप 2 अगर है तो इसका मतलब दोस्तों n की वैल्यू आपकी डेफिनेटली 2 होगी। n की वैल्यू यहाँ 2 पुट करो, ओमेगा क्या होगा, 54 डीबी किस फ्रीक्वेंसी पे है, 0.1 रेडियन पर सेकेंड। ये वैल्यूज दोस्तों यहाँ पुट कर दें, 54 is equal to minus twenty into two log omega की वैल्यू है दोस्तों 0.1 प्लस ट्वेंटी लॉग के। तो यहाँ से दोस्तों लॉग 0.1 की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये माइनस और माइनस आपका साइन प्लस होगा, that is 54 is equal to 40 plus twenty log K. अब दोस्तों 40 आपका लेफ्ट साइड चला जाएगा, यहाँ बचेगा आपका 14 that is equal to 20 log K. अब ये 20 दोस्तों यहाँ आ जाएगा, 14 divide by 20 that is equal to log of K. यकीनन यहाँ जो लॉग है उसका बेस आपका 10 है, तो लॉगरिथमिक प्रॉपर्टीज आप यूज़ कर सकते हो। तो जो के वैल्यू है दोस्तों वो बनेगा 10 raise to power this result. तो k is equal to 10 raise to power 14 divided by 20। जब दोस्तों आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी ऑलमोस्ट इक्वल टू 4.99 होगी, जिसको मैं इजीली 5 लिख सकता हूँ। तो दोस्तों यहाँ से आपका ट्रांसफ़र फंक्शन का ओवरऑल डीसी गेन भी आ चुका है, दैट इज के। तो दोस्तों जो हमारा ये अप्रोच था ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम second type of transfer functions पे बढ़ते हैं, जिसमें हमारे सिंपल पोल्स और जीरोज होंगे। उनकी हेल्प से हम कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज निकालते थे। यानी ये जो आपका इनिशियल स्लोप है और इसी के साथ जो आपका मैग्नीट्यूड था उसको हम ट्रांसफ़र फंक्शंस में सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। और इसका जो ट्रांसफ़र फंक्शन होगा वो हम लिख सकते हैं दैट इज के अपॉन एस की पावर 2, और के यहाँ पे है दोस्तों 5, तो 5 अपॉन एस स्क्वायर। इतना ट्रांसफ़र फंक्शन हमने निकाल लिया है। अब दोस्तों बात करते हैं हम सिंपल पोल्स की। इसके बाद यहाँ देखो, पहले तो आपको ये लिखना है कि कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज कौन-कौन सी है।
कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज आपकी क्या है, टू। टू पे आपका जो स्लोप है वो सडनली चेंज हो जाता है। तो omega one let us say this is two, corner frequency है। अब इस पे कितना चेंज होता है, माइनस फोर्टी से कोई चीज़ माइनस सिक्सटी हो जाए तो इसका मतलब यहाँ पे जो सडन चेंज है दोस्तों वो माइनस ट्वेंटी डीबी का है। इसका मतलब minus twenty dB per decade pole की वजह से होता है। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये डेफिनेटली आपकी पोल फ्रीक्वेंसी है, राइट। और इसके बाद जो नेक्स्ट है दोस्तों ये आपकी नेक्स्ट कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है omega two, that is equal to five. अब इस फाइव पे देख लेते हैं। पहले आपका स्लोप था दोस्तों minus sixty dB per decade और इस पॉइंट के जस्ट बाद आपका स्लोप बन गया है minus forty dB per decade, यानी जो चेंज है अब की बार वो plus twenty dB per decade का चेंज है, राइट। तो इसका मतलब जब भी आपका slope change plus twenty dB per decade हो तो वो डेफिनेटली कॉर्नर फ्रीक्वेंसी एक जीरो को रिप्रेजेंट करती है। आपको पता है कि Transfer Function में जीरो आपका नोमिनेटर फैक्टर्स होते हैं और जो पोल है वो आपका डिनोमिनेटर पे लिखे जाते हैं। फिर दोस्तों थर्ड कॉर्नर फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं, ये आपका है ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव पे चेंज देख लेते हैं। पहले क्या था, minus forty dB per decade का स्लोप आया, इस पॉइंट के बाद अब slope minus sixty dB per decade हो गया। इसका मतलब स्लोप में दोस्तों जो चेंज आया वो minus twenty dB per decade का चेंज है। तो minus twenty dB per decade pole की वजह से चेंज होता है, ये ऑलरेडी हम ड्राइव कर चुके हैं। तो दोस्तों ये जो twenty five radian per second corner frequency है ये आपकी एक पोल फ्रीक्वेंसी है। अब दोस्तों इसको कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज को टाइम कांस्टेंट फॉर्म्स में कैसे लिखते हैं, ये पोल है तो इसके लिए क्या लिखूंगा मैं, this is one one plus जो कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है वो हमेशा क्या होती है दोस्तों, वन अपॉन टाइम कांस्टेंट। तो इसको हम लिखेंगे this is one plus S divide by two, इसका ये फैक्टर बन गया। अब दोस्तों नेक्स्ट जो है वो जीरो को रिप्रेजेंट करती है, उसको हम क्या लिखेंगे दोस्तों, one plus S upon five, ये आपका जीरो को रिप्रेजेंट करेगा। फिर दोस्तों ट्वेंटी फाइव जो आपकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है वो अगेन पोल को रिप्रेजेंट करती है, तो पोल के लिए फिर से क्या लिखेंगे, one plus S divided by twenty five. तो दोस्तों ये जो है इनिशियल स्लोप और इस मैग्नीट्यूड को अगर मैं हटा दूं तो बाकी का जो Bode Plot है वो आपको डेफिनेटली सिंपल पोल्स और जीरोस के जो फैक्टर्स हैं उसकी नॉलेज देता है। तो यहाँ से इतने सारे ग्राफ से हमने ये Transfer Function लिया और जो फर्स्ट इनिशियल स्लोप है विद मैग्नीट्यूड उससे हमने ये Transfer Function लिया। अब दोस्तों ओवरऑल जो Transfer Function होगा, अब इनको आप सिंपली मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये बनेगा five divided by S square, ऊपर क्या है दोस्तों one plus S divide by five, नीचे आपका क्या है one plus S by two multiply with one plus S upon twenty five. अब दोस्तों ये है आपका टाइम कांस्टेंट फॉर्म्स में, लेकिन कई बार हो सकता है आपको सिंपल, अ, Transfer Function पूछ लिया जाए विदाउट टाइम कांस्टेंट फॉर्म्स, तो उसके लिए आप सिंपली क्या करोगे, इनको सोल्व कर लीजिए। तो ये क्या होगा दोस्तों, यहाँ फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा और ऊपर बनेगा वन और ये बन जाएगा आपका एस प्लस फाइव, और दोस्तों यहाँ S square as it is होगा। यहाँ पे दोस्तों टू आप एलसीएम लेंगे, ये बनेगा एस प्लस टू, लेकिन डिवीजन में टू आएगा जो ऊपर चला जाएगा, और यहाँ पे दोस्तों होगा एस प्लस ट्वेंटी फाइव और ये जो ट्वेंटी फाइव एलसीएम लिया ये आपका अगेन ऊपर चला जाएगा। तो फाइनली जो Transfer Function है वो बनेगा आपका two into twenty five that is fifty into S plus five divided by S square S plus two and S plus twenty five. तो दोस्तों ये जो आपका बोडे डायग्राम दिया गया था, Bode Plot, इसका जो Transfer Function है वो इस तरीके से हम निकालते हैं। जो भी आपका Bode Plot दिया हो, आपको सिर्फ यही अप्रोच यूज़ करनी है कि इनिशियल स्लोप के साथ आपको टाइप पता लग जाएगी और जो मैग्नीट्यूड आपका दिया गया है उससे आपको उस Transfer Function का गेन पता लग जाएगा। इसी अप्रोच से ये दो वैल्यूज़ फाइंड आउट करो। बाकी बचा जो Bode Plots है उसकी हेल्प से आपको कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज मिलेंगी। चेक करना कि स्लोप चेंज अगर पॉजिटिव ट्वेंटी डीबी पर डिकेड है तो वो आपका जीरो होगा, अगर नेगेटिव ट्वेंटी डीबी पर डिकेड है तो वो आपका पोल होगा। पोल जीरोज के सिलेक्शंस के बाद उसको एक स्टैंडर्ड टाइम कांस्टेंट फॉर्म्स में लिखना। दोनों अलग-अलग सब सेक्शंस जो आपने निकाले हैं ट्रांसफर फंक्शंस के, उनको सिंपली मल्टीप्लाई कर देना, ये आपका Transfer Function होगा। तो दोस्तों इस अप्रोच को आपको हमेशा ध्यान रखना है, कहीं कंफ्यूज नहीं होना है। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इनको सोल्व करते टाइम कंफ्यूज किया हुआ है। सिंपल अप्रोच यूज़ करना है कि आपको ये जो मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया था ये वाला, यहाँ पे मैंने बोला था कि इस Transfer Function का इन डिटेल एनालिसिस कर लीजिए। Bode Plot हमने निकाला और यहाँ कंक्लूजन्स तक पहुँचे। इसके बाद दोस्तों ये जो Transfer Function था इसका भी बोडे डायग्राम बनाया और कंक्लूजन्स तक पहुँचे। तो इसीलिए यही आपके दो सिंपल स्टेप्स होंगे। कोई भी बॉडी डायग्राम आपका दिया जाए, इस तरीके से आप उसको ट्रांसफ़र फंक्शंस में कन्वर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसा क्वेश्चन करेंगे कि बॉडी डायग्राम दिया गया है लेकिन उसमें कुछ इंफॉर्मेशंस इनकम्प्लीट हैं, तो इस इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशंस को कैसे फाइंड आउट करेंगे वो उस वीडियो में पता लगाएंगे। So this is the end of the video. Thank you so much for watching this video.